दोस्तो, आज हम आटे का हल्वा बना रहे हैं ब्रतों में पूरे दिन भुके रहने के बाद जब रात को हम खाना खाते हैं तो एक्ष्रा एनर्जी की जूरत होती है उस एक्ष्रा एनर्जी का पूरा खया रखा गया है इस रेसिपी में तो आई आहिर बनाते हैं आटे का हलवा आटे का हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक शुगर सिरप बना लेगे इस शुगर सिरप में हमें एक तार दो तार का शुगर सिरप नहीं बनाना है simply sugar और पानी को हमने पका लेना है जब तक कि sugar उसमें अच्छे से dissolve हो जाए तो sugar सिरफ बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक पतीली ली है इसमें मैं sugar add कर लूँगा और इसमें हम लगबग 2 कप पानी add कर लेंगे पानी और sugar को पतीली में डाल देना है गैस के flame को on कर देंगे और हमें तब तक पकाना है जब तक कि sugar उसमें dissolve हो जाए देखे यहाँ पे sugar syrup हमारा ready हो गया है sugar अच्छे से dissolve हो गया है पानी में यहाँ पे हमें gas के flame को बंद कर लेना है और sugar syrup को हम आगे हलवे में यूज़ करेंगे अब आते हैं बाकी सारी preparation की तरफ यहाँ पे मैंने एक लोहे की कड़ाई ली है लोहे की कड़ाई में हमने एक टी स्पून घी एड़ कर लेना है और जो भी nuts हम यूज़ करने जा रहे हैं इस recipe में हम उनको toast कर लेंगे यहाँ पे मेरे पास आधा कटोरी मखाने है मखाने आपको व्रत के टाइम में extra strength देने के लिए बहुत काम आएगा बहुत ही nutritious seeds है यह मखानों को हमने कड़ाई में डाल देना है और dry fruits में मैं use कर रहा हूँ almond, cashew nuts, यहाँ पे मेरे पास तोड़े से raisins है walnuts, आपको जो भी dry fruits पसंद हो आप इसमें add कर सकते हैं और इसको हमने lightly toast कर देना है जब तक कि मखाने crispy हो जाए हमारे nuts में थोड़ा सा crunchy texture आ जाए nuts को हमने एकदम low flame में हलके हलके करके भूनना है देखे nuts यहाँ पे अच्छे से toast हो गए है इसको मैं एक plate में निकाल लूगा थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे इसको हम coarsely grind करेंगे आगे nuts यहा पे एकदम crunchy हो गए है अब हमने इसको एक plate में नेकाल लिया है थोड़ा सा cool down करेंगे आगे जाके हम इसको coarsly grind करेंगे देखे यहाँ पे लोही की कड़ाई है और डी गरम है इसमें मैं लगबग एक कप घी डाल दूँगा आटे के हलवे में जो कॉंबिनेशन है आटे का और घी का वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक कप हम यहाँ पे घी यूज़ करेंगे एक कप आटे के लिए एक कप घी मैं कठाई में डाल लूँगा यहाँ पे घी अच्छे से मेल्ट हो गया है इसमें हमने एक कटोरी आटा मिला लेना है और हमने लगातार इसको चलाते रहना है यहाँ पर हमें आटे को चलाते रहना है और इसके लंप्स को तोड़ते रहना है इसमें कोई भी लंप्स ना फॉर्म हो अभी देखे यहाँ पर आटे कलर थोड़ा सा ढाक हो गया है हलका सा ब्राउन जब हो जाएगा यह इसमें हम सुगर सिरप मिक्स कर देंगे आटे को भूनते वे हमें यहाँ पे 10 से 15 मिनट हो गए है 15 मिनट की कड़ी मेहनत के बाद देखें यहाँ पे आटे का कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है अब हमने इसमें शुगर सिरप मिला देना है इस से जादा डाक कलर हम नहीं करेंगे आटे का आगे जाके हम इसमें शुगर सिरप मिलाएंगे और कुखिंग करेंगे तो इसका कलर और जादा डाक हो जाएगा और जब आप शुगर सिरप मिला रहे हैं तो आपको ध्यान से मिलाना है थोड़ा सा केरफूल होके मिलाईए क्यूंकि यह आपके उपर उचल भी सकता है इसलिए आपको केरफूली इसमें शुगर सिरप मिलाना है और इसको मिक्स करते रहना है जो भी गाठे इसमें फॉर्म होंगी उनको लगातार ब्रेक करते रहना है यहापे ड्राइफ रूट्स थंडे हो गए है अब इसको हम कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे देखे इस तरीके से हमने दरदरा ग्राइंड कर लेना है ड्राइफ रूट्स को जो ड्राइफ रूट्स को हमने क्रश करा है इसके उपर से हम इसमें मिला लेंगे और थोड़ा सा कार्डमम पाउडर कार्डमम पाउडर हमें ज़्यादा नहीं मिलाना है थोड़ा सा मिलाएंगे बस हलकी सी खुश्बू के लिए और एक बार इसको मिक्स कर लीजे शुगर सिरप और ड्राइफ्रूट मिलाने के बाद आपको इसको ज़्यादा नहीं पकाना है पांच मिनट और पकाएंगे और हमारे आटे का हल्वा एकड़म रेडी हो जाएगा तो दोस्तों ये आटे का हल्वा बनके रेडी हो गया है आप भी इस रेसिपी को ज़रूर घर में ट्राय करें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्स्राइब नहीं करा है तो मेरे चैनल को प्लीज सब्स्राइब कर लीजे थैंक्यू पर वाचिंग गाईज